दोस्तों सभी का स्वागत हैं आप सभी देख रहे हैं आपका अपना येट्यूब चैनल लगातार पलपल छोटी बड़ी जानकारी के साथ बने रहिए और देखते रहिए रेवशा शीतापूर प्रेम बाजपे की रिपोर्ट आपको बता दें कि अभी जो हमारे कैमरे के माध्यम से येट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोग देखेंगे ये फाइल फोटो आज ये हम सब के बीच में नहीं है दुनिया से पूरी तरीके से बिदाई ले ली है और ये उस वक्त बिदाई ली है जब एक अपने ही परिव भतीजा दोनों ये जख्मी हो गए थे जिसमें भतीजे की जान चली गई रास्टे में ले जाते समय वहीं पर चाची की नाजुक हालत बनी हुई है और इलाज जारी है हम आपको बता दें घटना के बारे में पूरी तरीके से कि गत दिनों थाना सादरपुर इलाके में एक सीमेंट ट्रक के दोरा बाइक में ठोकर दी गई थी जिसमें चाचा और चाची और भतीजे जख्मी हुए थे दम हिरूप से और दोनों जख्मियों को परिवारी जनों के दोरा और परतक्स दर्शियों के दोरा एमबुलेंस 108 से विश्मा स्यास्ची ले जाया गया था जहा दिन वहां से भी उनको डेक्टरों ने हाथ खड़े कर दिये नाजु खालत देखते हुए और लखना उरिफार किया गया वहीं पर रास्ते में भतीजे की जान चली गई ले जाते समय और चाची का इलाज जारी है घटना पर पकाह डालते चले कि ठाना रेउसा के ग्राम र 12 सितंबद 2020 को अपनी चाची मुस्कान के साथ बाइक से दवा लेने जा रहे थे विश्वा और वहीं पर अचानक जहांगिराबाद में एक सीमेंट उतारने आया किसी ब्यापारी के वहां ट्रक ने जबरजस्ट हो कर दे दी जिससे की राके शुकला पुत्र किशोरीलाल उ दम्भी रूप से जख्मी हो गए सभी जख्मियों को आनन फारन में पहुंची पुलिस के द्वारा और प्रतक्स दर्शियों की मदद से परजनों के द्वारा शियस्टी ले जाये गारा इंबूलेंस 108 से वहां भी डक्टरों ने प्राथूंग चारकन एक बाद हालत जारी है और गञत्ज अधनों 19 सित्वंबर 2020 की है पूरी तरीके से आज फाइलफोट के साथ यह ख़बर आपको जानकारी के लिए वह दिया रही है और जख्मी देख सकते हैं चाची भी है कुछ तस्वेरे हैं यह वही तस्वेरे हैं मामला गट दिनों का है 19 सितंबर 2020 का और पूरी खबर के लिए नीचे लिखी दिस्क्रिप्शन में खबर को भी आप लोग पढ़ सकते हैं हर वीडियो के साथ नीचे लिखी दिस्क्रिप्शन में खबर बराबर लिखी जा रही है झाल है जाने वाले हैं जाने जाने वाले हैं जाने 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 जा